Hello student, welcome once again. प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सभी फिट और फाइन होंगे। इस वाले वीडियो में हम लोग exercise 13.6 का question number 2 सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखो जो भी बोला जा रहा है ना उसको मैं आपको बेसिक एग्जांपल के साथ समझाऊंगा। पहले अपन क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। इसमें बोला यह गया हमसे कि the inner diameter of a cylindrical wooden pipe is 24 centimetre and outer diameter जो उसका वो है 28 सेंटीमीटर। यानी कि लकड़ी की एक पाइप है, ठीक है, पाइप इमेजिन करो अपने दिमाग में जल्दी से, वो सिलेंडर के शेप में है, उसका जो अंदर का डायमीटर है वो 24 सेंटीमीटर और बाहर का 28 है। तो इसका मतलब क्या हुआ? तो थोड़ी देर के लिए मैं इस ढक्कन को फिर से आपके सामने ले आता हूँ, इसको समझना आप, ठीक है। थोड़ा सा इसको जूम करूँ क्या मैं? जूम करने से नहीं समझ में आएगा, ऐसे ही समझ में आएगा। देखो यहाँ पर ये मान लो हमारा लकड़ी का पाइप है, वैसे तो प्लास्टिक का लेकिन मान लेते हैं, मैथ में वैसे मान मान के बनाना पड़ता है। तो मान लो लकड़ी का पाइप है, इसका अंदर का डायमीटर का मतलब क्या है कि अगर आप इसको एकदम बारीकी से देखोगे तो ये थोड़ा सा चौड़ा है। यहाँ पर ये जो है ना पाइप, मेरा मेरे को इसके अलावा कुछ मिला नहीं, नहीं तो मैं और से चौड़ा कुछ ढूंढ रहा था, कुछ मिला नहीं। तो मान लो कि ये जो हमारा अंदर का ये जो पॉइंट है, इससे इस वाले अंदर का पॉइंट, यहाँ से यहाँ तक की हमको दूरी दे दी गई है 24 सेंटीमीटर। और ये जो बाहर का हमारा इलाका है, ठीक है, यहाँ पर ये बाहर वाला जो साइड है और इससे ये बाहर वाला साइड, देखो बीच में जो मोटाई है ना उसी से अंदर और बाहर ये चेंज होता है। तो यहाँ बाहर से यहाँ बाहर तक का जो हमारा डायमीटर है वो बोला जा रहा है 28 सेंटीमीटर। उसके अलावा हमको लेंथ भी दे दिया गया है पाइप का, यानी ऊपर से नीचे तक बता दिया गया है, यहाँ से यहाँ तक जो उसकी लेंथ है वो 35 सेंटीमीटर है, यानी एक तरह से कह लो आप हाइट दे दिया गया है। अब हमसे ये बोला जा रहा कि find the mass of the pipe if 1 centimetre का cube of wood has a mass of 0.6 gram. यानी कि जो लकड़ी है अगर उसका वजन 1 सेंटीमीटर का क्यूब अगर हम लोग लकड़ी लेते हैं तो उसका वजन जो होगा, मास मतलब वजन 0.6 ग्राम होगा। तो आपको इस टोटल पाइप का वजन बताना है। तो टोटल पाइप का वजन बताने के लिए हम लोग क्या करेंगे आप ही बताओ। सिंपल है, हम लोग क्या करेंगे, पहले बाहर बाहर का इसका वॉल्यूम जो है ना, पूरा बाहर का सिलेंडर का वो कितना है, ठीक है, क्योंकि ये लकड़ी जो हमारा सिलेंडर का शेप में है लकड़ी की पाइप, तो बाहर का अपन पहले तो वॉल्यूम निकालेंगे, उसमें से ये जो अंदर वाला वॉल्यूम है, ये खाली पार्ट, ठीक है, ये खाली वाला जो पार्ट है इसको निकालेंगे और इन दोनों को आपस में माइनस करेंगे। बाहर वाले में से अंदर वाले को आप माइनस कर दो तो बचेगा क्या, ये जो पतला पतला जो हमारा पाइप गया हुआ है ना, ये वाला इलाका, यही तो बचेगा। अगर मैं इस वाले कॉर्नर से इस वाले कॉर्नर का पूरा वॉल्यूम निकाल लूँ और अंदर का वॉल्यूम निकाल लूँ और बाहर वाले में से अगर मैं अंदर वाले को माइनस करूँगा तो बस यही वाला बचेगा। इसको मैं आपको कलर करके दिखाऊँ, कलर होगा क्या? हाँ, हल्का हल्का देखो कलर हो रहा है। तो ये जो कलर हो रहा पार्ट ना, ये वाला चौड़ा जो हल्का सा है, बस यही हमको मिल जाएगा बाहर से अंदर को माइनस करने के बाद। और जब ये हमको मिल गया, इसका मतलब हमको पाइप का वॉल्यूम मिल गया, और पाइप का वॉल्यूम मिल जाएगा तो हम लोग उसका वजन आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमको बता दिया गया है 1 सेंटीमीटर का क्यूब इक्वल टू 0.6 ग्राम। तो जितना भी वॉल्यूम निकलेगा उसका 0.6 से मल्टीप्लाई करके हम लोग आसानी से पता कर सकते हैं कि उसका वजन कितना होगा। तो मेन हमको यही काम करना है, बाहर के वॉल्यूम से अंदर के वॉल्यूम को माइनस करना है। आइए अब इसे हम लोग कॉपी में सॉल्व करते हैं।
तो देखो यहाँ पर हमको क्या क्या दिया हुआ है, अंदर का डायमीटर दे दिया गया है और बाहर का डायमीटर दे दिया गया है 24 और 28 सेंटीमीटर। हमको पता है कि वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है, इतना तो आपको अब तक क्लियर हो गया होगा कि वॉल्यूम को आपस में सेपरेट करना है। तो हमको वॉल्यूम का फॉर्मूला पता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, यानी वहाँ पर आर की जरूरत पड़ती है, आर बोलते हैं हम लोग रेडियस को। तो यहाँ पर हमको डायमीटर दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम लोग अंदर का रेडियस और बाहर का रेडियस दोनों निकाल लेते हैं। तो अंदर के रेडियस को अपन मान लो छोटा आर बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर बाई में टू, क्योंकि हम लोग जानते हैं डायमीटर का आधा रेडियस होता है। और यहाँ पर मैं इसको छोटा आर इसलिए बोल रहा हूँ ना क्योंकि यहाँ पर हम लोग बड़ा आर ले लेंगे, यानी कैपिटल आर ले लेंगे। अगर आप चाहो तो इसको आर वन और इसको are to भी बोल सकते हो। अगर आप स्कूल में अगर छोटे वाले यानी अंदर वाला जो हमारा रेडियस है उसको आर वन बोला जाता है और बाहर वाले को are to भी बोल सकते हो। दो जो भी आपका मन हो उस तरीके से लिख सकते हो। बाकी नॉर्मली अगर बेसिक आप देखोगे ना तो आपको इसी तरीके से बताया जाएगा कि अंदर वाला जो रेडियस है उसको छोटा आर से डिनोट कर लो और बाहर वाले को बड़े आर से कर लो, क्योंकि दोनों को अगर सेम सेम टाइप से डिनोट करोगे तो खुद ही कंफ्यूज हो जाओगे कि हम लोग कौन सी आर की वैल्यू वहाँ पर रख रहे हैं। तो इस तरीके से कर लो। तो 24 में 2 को हम लोग डिवाइड दे देंगे तो हमारा आ जाएगा 12 सेंटीमीटर, ये अंदर वाला रेडियस निकल गया। उसी तरीके से जो बाहर का रेडियस है तो 28 को 2 से डिवाइड देंगे तो आ जाएगा हमारा 14 सेंटीमीटर, ये बाहर का रेडियस निकल गया। अब हमने वॉल्यूम ऑफ पाइप का आपको फॉर्मूला बताया किस तरीके से बनाना है आपको। तो यहाँ पर आप लिखो वॉल्यूम ऑफ पाइप, पाइप की जो वॉल्यूम है उसके लिए अब क्या करेंगे हम लोग, सिलेंडर का नहीं, ये ध्यान रखना कि बाहर वाला और अंदर वाला हटाने के बाद यहाँ पर हमारा पाइप का वॉल्यूम का फॉर्मूला बनता है। इसको कई बार टीचर लोग डायरेक्ट भी लिखवा देते हैं, लेकिन डायरेक्ट नहीं लिखवाना चाहिए। इसको देखो आपको इस तरीके से समझना है कि हमारा बाहर वाला का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, तो बाहर वाले का volume pi R square H, बड़ा वाला, क्योंकि बड़ा आर इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि हम लोग बाहर वाले डायमीटर का बात कर रहे हैं, सॉरी बाहर वाले जो हमारा वॉल्यूम निकलेगा उसका बात कर रहे हैं। तो पाई आर स्क्वायर एच हो गया बाहर का, उसमें से माइनस कर देंगे अंदर वाला, तो वो हो जाएगा हमारा पाई छोटा आर वाला स्क्वायर एच, ठीक है, कैपिटल आर और स्मॉल are. अब यहाँ पर से इसी में से फॉर्मूला को बनाया जाता है। इसको आप डायरेक्ट भी सॉल्व करोगे तो उतना ही आंसर आएगा, लेकिन टाइम एक्स्ट्रा लगेगा। तो टाइम बचाने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें से कॉमन ले लेते हैं कई चीज़ों को। देखो यहाँ पर कॉमन मिलता है, ये मेरा पाई यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो पाई को मैं कॉमन ले लेता हूँ। यहाँ पर भी एच है, यहाँ भी एच है, तो एच को भी मैं कॉमन ले लेता हूँ। बचा क्या, तो यहाँ पर कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस में स्मॉल are का स्क्वायर, यही बच गया। तो ये इसका फॉर्मूला बनता है। कभी भी जब आपके पास ना वॉल्यूम निकालने के लिए आए हॉलो पाइप का, तो ये अभी तो मैंने आपको तो देखो डिटेल में समझा रहा हूँ, इसीलिए वीडियो इतना लेंथी हो रहा है। आपके पास जब कभी भी क्वेश्चन ऐसे आए ना तो आप ये फॉर्मूला भी याद कर सकते हो कि अगर केवल आपको पाइप का जरूरत है, पतले पाइप का, यानी इसका केवल अगर आपको वॉल्यूम का जरूरत है, साइड साइड का, ये बीच का जो हमारा पाइप है, तो आप ये फॉर्मूला लगाना, आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। और ये फॉर्मूला इस वजह से यानी ऐसे बनता है। तो अब यहाँ पर हम लोग इसका वैल्यू पुट करेंगे और हमारा आंसर निकल जाएगा। पाई की जगह में आप लिख दो twenty two by seven, H हमको दिया ही हुआ था, कितना दिया था भाई क्वेश्चन नंबर में हमारा, उसका हाइट कुछ बोला तो गया था, वुडन पाइप इतना है, length of the pipe is thirty five centimetre बोला है, यानी उसकी हाइट जो होगी वो 35 सेंटीमीटर हो जाएगी। यहाँ पर अब हमारे पास are to का स्क्वायर, सॉरी मतलब कैपिटल आर का स्क्वायर यानी कि 14 का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस में स्मॉल are का स्क्वायर, तो वो मेरा 12 का स्क्वायर हो जाएगा। सिंपल। इसी फॉर्मूला को ना ऐसे भी लिखा जाता है, देखो इस टाइप से भी लिखते हैं। अगर डिटेल में आप देखोगे ना अपने बुक वगैरह में कहीं पे, तो आर आर का स्क्वायर माइनस में स्मॉल आर का स्क्वायर, और ऐसे एच को साइड में लिखा जाता है। तो एच को आप इधर लिखो या उधर लिखो, सभी तो है मल्टीप्लाई में ही, तो बात एक ही होता है, इसीलिए मैंने इधर ही रख दिया इसको। अब ये हमारा जो जो सॉल्व हो रहा है उसको सॉल्व कर लो। सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव हो जाएगा। उसके बाद हमारा ये ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई फाइव होगा तो फाइव टू जा टेन का जीरो कैरी हो गया वन, फाइव टू जा टेन और वन इलेवन हो जाएगा। इधर हमारे पास ब्रैकेट के अंदर में क्या क्या बच रहा है, तो फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, और ट्वेल्व का स्क्वायर होता है हमारा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। और ये भी ध्यान रखना कि ये भी मेरा सेंटीमीटर में था और इधर भी हमारे सेंटीमीटर में दिए हुए हैं। और चूंकि हम लोग वॉल्यूम निकाल रहे हैं तो आपको पता ही है कि हमारा ये सेंटीमीटर का क्यूब में आ जाएगा। क्यों क्यूब में आता है ये समझ में आया ना। देखो क्या होता है कि यहाँ हाइट भी हमारा सेंटीमीटर में है और रेडियस भी हमारा सेंटीमीटर में है। तो अगर मैं फोर्टीन मल्टीप्लाई फोर्टीन अलग अलग लिखता तो फोर्टीन भी सेंटीमीटर में आता और उधर भी हमारा दूसरा वाला फोर्टीन भी सेंटीमीटर में आता। तो वो सेंटीमीटर का मल्टीप्लाई होकर के सेंटीमीटर का स्क्वायर बना लेगा और हाइट वाले से मल्टीप्लाई होगा सेंटीमीटर के स्क्वायर का, तो हमारा सेंटीमीटर का क्यूब बन जाएगा। तीन सेंटीमीटर आपस में यहाँ पर मल्टीप्लाई होते हैं, ठीक। जैसे बाकी चीज़ का वॉल्यूम निकाले थे ना, सेम वैसे यहाँ पर भी हो रहा है। अब ये हो जाएगा हमारा वन हंड्रेड टेन मल्टीप्लाई में सिक्स में से फोर माइनस हुआ तो बच गया टू, नाइनटीन में से फोर्टीन माइनस होगा तो आ जाएगा फाइव। तो अब इन दोनों का जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा हमारा, चलो जल्दी से मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। ये हो जाएगा हमारा फिफ्टी, ओहो रुको एक एक डिजिट करना पड़ेगा यार, बड़ा दिक्कत है, ये मल्टीप्लाई में बहुत टाइम बर्बाद होता है वीडियो में। ये हो जाएगा मेरा two zero zero, two one जा टू, टू वन जा टू, ये हो जाएगा फाइव जीरो जीरो, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, ये हो गया जीरो, ये हो गया टू, ये हो गया सेवन, ये हो गया फाइव, तो हमारा आ जाएगा फाइव सेवन टू जीरो सेंटीमीटर का क्यूब, ठीक है। यानी इतना निकल गया उस पाइप का वॉल्यूम। लेकिन हमको पाइप का वॉल्यूम नहीं बोला था, उसका हमको मास बोला था कि मास बताइए, वजन बताइए उस पाइप का कितना होगा, ठीक है, लकड़ी की पाइप का। तो मास हमको दिया कितना गया था वहाँ पर, मास हमको बोला गया था कि वन सेंटीमीटर का क्यूब इक्वल टू है जीरो पॉइंट सिक्स ग्राम के। तो यहाँ पर हमारे पास इतना सेंटीमीटर का क्यूब आया है। तो सिंपली जब हम लोग इसका इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, देखो वन का दिया हुआ है, ज़्यादा का निकालना है, तो जब कभी भी वन का दिया रहे, ज़्यादा का निकालना रहे, तब हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा zero point six multiply five seven two zero, और ये हमारा किस में निकल जाएगा, ग्राम में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि मास होता है वो ग्राम में निकलता है। तो बस सिंपली इसे जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा थर्टी टू, सॉरी थर्टी फोर आएगा, थर्टी फोर थर्टी टू ग्राम, ठीक है। आप मल्टीप्लाई करके देख लेना, वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाता है, इसीलिए मैं इसमें टाइम बचा रहा हूँ आपका। तो वीडियो में हम लोग टाइम बचाने के लिए कई बार मल्टीप्लाई नहीं करते हैं ताकि हमारा ज़्यादा वीडियो लेंथी ना हो, क्योंकि बस यही बस एक मल्टीप्लाई का काम बचा हुआ है, बाकी तो आपको मेन समझ में आ गया। और मेन इस वाले क्वेश्चन में यही चीज़ समझना है आपको कि पाइप का वॉल्यूम निकालने के लिए ये फॉर्मूला वर्क करता है और ये फॉर्मूला कैसे बनता है। आई होप आपको अच्छे से एकदम समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट हो आप मुझसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हो। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन है ना उनको मैं आपको इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा, ठीक है। और हाँ, यहाँ पर अभी हमारा ग्राम निकला हुआ है, बहुत बड़ा ग्राम दिख रहा है, तो अगर आप ग्राम को अगर आपके बुक में अगर आंसर दिया हुआ हो केजी में ना, तो केजी में कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि हम जानते हैं वन के जी में वन थाउजेंड ग्राम होता है। तो सिंपली यहाँ पर थ्री फोर थ्री टू को वन थाउजेंड से डिवाइड दे दो, तो ये हमारा के जी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये बन जाएगा थ्री फोर थ्री टू, यहाँ नीचे तीन जीरो है तो राइट साइड से तीन डिजिट के बाद डेसिमल लग जाएगा, इतना के जी हो जाएगा इसका आंसर। तो इस तरीके से भी आप जैसे भी आपको बुक में जो दिया हो या आपके जो टीचर बोले उस टाइप से आप निकाल सकते हो। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।